अब तक नेता अपनी संपत्ति का ब्यौरा देते थे, लेकिन अब यूपी के पुलिस वालों की भी संपत्ति का ब्यौरा आपके सामने होगा, क्योंकि योगी सरकार ने फरमान सुनाया है। योगी सरकार ने UP Police को लेकर यह फरमान जारी कर दिया है कि पुलिस के हर कर्मचारियों को सरकार को अब अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना होगा। कर्मचारियों को हर साल खरीदी, बेची गई चल और अचल संपत्ति की जानकारी देनी होगी। DGP OP Singh ने शासन को प्रस्ताव भी भेज दिया है और इसके तहत गेजेटेड नॉन गजेटेड पुलिसकर्मी घेरे में आएँगे और अब तक सिर्फ आईपीएस अधिकारी ही हर साल ब्यौरा देते थे, लेकिन अब हर पुलिसकर्मियों को अपना ब्यौरा जो है वो यहाँ पर रखना होगा। सालाना ये ब्यौरा दिया जाएगा। तो आपको बता दें कि अब तक जो आईपीएस अधिकारी ही थे वो हर साल अपना ब्यौरा देते थे, लेकिन अब पुलिसकर्मियों को अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना होगा। यही नहीं, पुलिसकर्मियों को खुद पत्नी और किसी भी सदस्य के नाम पर खरीदी गई संपत्ति का भी ब्यौरा देना होगा। तो योगी सरकार ने ये फरमान जारी किया है, लेकिन इसके पीछे क्या एजेंडा है ये भी यहाँ पर साफ किया जाएगा। आपको बता दें कि सालाना अब हर पुलिसकर्मी को अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना होगा। चल अचल संपत्ति इसमें दोनों ही इंक्लूडेड है और गजटेड और नॉन गजटेड पुलिसकर्मियों पर भी ये फरमान जो है लागू होगा। अब तक जो आईपीएस अधिकारी पद के जो अधिकारी होते थे वही अपनी संपत्ति का ब्यौरा देते थे, लेकिन अब ये हर पुलिस कर्मचारी पर लागू किया जाएगा। तो UP Police को लेकर योगी सरकार ने फरमान जारी किया है। तो एक के बाद एक जो कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने में योगी सरकार की तरफ से कदम उठाए जा रहे हैं और अब पुलिसकर्मियों पर एक नया फरमान योगी सरकार का। तो साफ तौर पर अब हर साल आना हर कर्मचारी को जो है अपना ब्यौरा देना होगा। तो ये आपको पॉइंटर्स के जरिए हम समझा रहे हैं। तो योगी सरकार के फरमान के तहत DGP OP Singh ने शासन को प्रस्ताव जो है वो भेज दिया है। इस प्रस्ताव के जरिए अब तक सिर्फ आईपीएस अधिकारी ही हर साल अपनी संपत्ति का ब्यौरा देते थे, लेकिन अब पीपीएस अधिकारी को पांच साल पर देना होता था संपत्ति का ब्यौरा। तो अब IPS, PPS, gazetted, non gazetted पुलिसकर्मी भी इसके घेरे में आएँगे। तो सभी चल अचल संपत्ति की जानकारी 15 जनवरी तक देनी होगी। योगी सरकार का ये फरमान है। पीपीएस और अराज पत्रित कर्मचारियों को पांच साल की अवधि पर ये ब्यौरा जो है वो देना होगा। पुलिसकर्मियों को भी संपत्ति की जानकारी देनी होगी। तो अब तक नेता आला अधिकारियों की तरफ से अपनी संपत्ति का ब्यौरा दिया जाता था, जिसमें चल अचल संपत्ति दोनों ही इंक्लूडेड होती थी, लेकिन अब योगी सरकार के नए फरमान के जरिए हर पुलिस कर्मचारी को भी अपना ये ब्यौरा सालाना देना होगा। तो अब तक सिर्फ आईपीएस अधिकारी ही हर साल अपना ब्यौरा सरकार को देते थे। पीपीएस अधिकारी को पांच साल पर ये संपत्ति की जानकारी जो है वो देनी होती थी। IPS, PPS, gazetted, non gazetted पुलिसकर्मी भी अब इस नए फरमान के जरिए घेरे में आएंगे, जिन्हें सालाना अपना ब्यौरा सभी चल अचल संपत्ति की जो जानकारी है वो 15 जनवरी तक देनी होगी। तो ये नए फरमान के तहत आपको हम ग्राफिक्स के जरिए समझा रहे हैं कि किस तरह से ये नया फरमान लागू होगा और अब तक किन अधिकारियों को ये जानकारी देनी होती थी। तो पत्नी, आश्रित सदस्य के नाम खरीदी गई संपत्ति का भी ब्यौरा यहां पर देना होगा और इसके लिए DGP OP Singh ने प्रस्ताव भेज दिया है। और इसी बीच लखनऊ से हमारे संवाददाता गगन मिश्रा लाइव जुड़ गए हैं, हम उनका रुख कर लेते हैं। गगन, अब योगी सरकार का नया फरमान, पुलिसकर्मियों को सालाना दे नहीं होगी संपत्ति का ब्यौरा।
देखिए आसमा, ये पहल शुरू की है DGP OP Singh ने, जिनकी मंशा है कि जो UP Police की छवि है वो सुधरे और पारदर्शिता आए। इसी के चलते DGP OP Singh ने शासन को एक पत्र लिखा है, जिसमें साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि क्योंकि आईपीएस अधिकारी तो हर साल पंद्रह जनवरी को अपनी जो प्रतिवर्ष की आय है वो ऑनलाइन अपलोड करते हैं, लेकिन और जो जितने पीपीएस संवर्ग के आप इंस्पेक्टर, राजपत्रित अधिकारी, सिपाही, कांस्टेबल जितने भी हैं सब वो पांच साल में देते थे।
हम्म।
लेकिन DGP OP Singh ने शासन को एक पत्र लिखा है, उसमें कहा है कि आईपीएस की ही तरह पीपीएस अधिकारी जो हैं या साथ में राजपत्रित अधिकारी हों, पुलिस कर्मचारी हों, इंस्पेक्टर हों, सिपाही हों, इन सभी को ये कहा जाए कि अब वो हर साल अपनी आय के ये ब्यौरा देंगे, इसे अनिवार्य किया जाए। वो भी ऐसी संपत्ति यानी कि जो भी अचल अचल संपत्ति हो, उस अधिकारी के पत्नी के नाम हो, उसके परिवार के नाम हो, या उस पर आश्रित जो भी जितने भी लोग हैं उनके नाम की जो संपत्ति होगा उसका ब्यौरा देना होगा, जिससे पुलिस विभाग में जो छवि है वो सुधरे, पारदर्शिता आए। जितने आरोप लगते हैं पुलिस अधिकारियों के ऊपर कि उनकी संपत्ति वो दिखाते नहीं है, चार गुना पांच गुना उनकी सर्विस के जो तनख्वाह होती है उसके अनुरूप चार गुना पांच गुना बढ़ जाती है, उसको सुधारने के लिए वो सब पारदर्शी हो, इसी को लेकर DGP OP Singh ने पत्र लिखा है। और माना जा रहा है कि शासन इसको अनिवार्य रूप में घोषणा भी कर देगा एक दो दिन में, जिससे अब हर साल जितने भी अधिकारी हों, चाहे वो आईपीएस हों, पीपीएस हो या राजपत्रित अधिकारी हो, इंस्पेक्टर हो, सिपाही हो, इन सभी को हर साल अपने जो जो आय होगी, अचल संपत्ति होगी, उसका अनिवार्य रूप से सामने सबके सामने प्रस्तुत करना होगा।
बिल्कुल, और गगन, कहीं ना कहीं पारदर्शिता लाने के लिए अहम कदम लगातार योगी सरकार उठा रही है कि ताकि जो कानून व्यवस्था है वो पूरी तरह से दुरुस्त हो सके और पारदर्शिता जो है वो इसमें आए। लेकिन अब जिस तरह से फरमान जारी हुआ है, शासन को प्रस्ताव भी डीजीपी की तरफ से भेज दिया गया है, लेकिन कब तक इस पर जो है अमली जामा पहनाया जाएगा और इस फरमान के जरिए अगर बात करें पुलिसकर्मियों की तो उनकी तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है, उनकी क्या कुछ प्रतिक्रिया नए फरमान पर?
आ देखिए आसमा, ये तो नियमावली में ही है। उन्नीस सौ तिहत्तर के नियमावली में साफ तौर पे कहा है कि जितने भी सरकारी अधिकारी होंगे वो अपनी आय का ब्यौरा सरकार के सामने प्रस्तुत करेंगे। लेकिन इन इन उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद से शायद ही किसी सरकार में किसी अधिकारी को अनिवार्य रूप से संपत्ति का ब्यौरा मांगा गया हो। लेकिन जब से योगी सरकार आई, भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की बात कही गई, सभी आईएएस अधिकारियों से संपत्ति का ब्यौरा मांगा गया, लेकिन तब भी जो अधिकारी थे वो पीछे रहे। अब योगी सरकार ने इसको अनिवार्य रूप में कह दिया है कि अब सभी अधिकारी 15 जनवरी तक आईएएस आईपीएस अधिकारी अपने संपत्ति का ब्यौरा प्रस्तुत करेंगे। इसी के चलते DGP OP Singh ने यह शासन को पत्र भेजा है कि जितने भी बाकी अधिकारी हैं जिनके लिए पांच साल अनिवार्यता की गई थी, अब उनको भी हर साल किया जाए। अधिकारियों जो भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी हैं उनको शायद DGP OP Singh का ये शासन को लिखा गया पत्र समझ में ना आए या उनसे रोष हो, लेकिन जितने ईमानदार अधिकारी होंगे उनको उनके बीच में खुशी है कि इससे जो पुलिस की छवि थी लोगों के सामने कि संपत्ति दबाए बैठे होते हैं, संपत्ति बढ़ाते हैं, भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, अब कम से कम जब सरकार के सामने वो अपनी संपत्ति का ब्यौरा प्रस्तुत करेंगे तो वो साफ हो जाएगा कि उनकी संपत्ति भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं है, उनकी संपत्ति ईमानदारी से कमाई गई है। और साथ ही साथ उन अधिकारियों को भी पता चलेगा जिन्होंने अकूट संपत्ति इकट्ठा कर रखी है लेकिन सरकार के सामने प्रस्तुत नहीं करते थे। पांच साल में देना पड़ता था, चार साल में खेल हुआ था, उसी को रोकने के लिए DGP OP Singh का पत्र भेजा गया है। ईमानदार अधिकारियों के बीच में इसको लेकर काफी खुशी है कि कम से कम जो उन पर आरोप लगते थे वो तो अब नहीं लगेंगे, उनका संपत्ति सार्वजनिक होगी। लेकिन जो भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी हैं उनको बीच में जरूर बेचैनी होगी कि आखिरकार वो अपनी संपत्ति का ब्यौरा कैसे देंगे।
हम्म। और बिल्कुल बेचैनी इसलिए भी कहीं ना कहीं होगी क्योंकि ना सिर्फ इन पुलिस कर्मचारियों को अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना होगा गगन, बल्कि जो आश्रित सदस्य हैं, जो घर के सदस्य हैं, उनकी भी चल अचल संपत्ति का ब्यौरा इसमें दिया जाएगा।
अब देखिए, बिल्कुल ये ये उत्तर प्रदेश में खास तौर पे देखा गया है कि जितने भी सरकारी अधिकारी होते हैं, चाहे वो आईएएस हो, चाहे वो बाबू हो, क्लर्क हो, चपरासी हो, सभी लोग अपने नाम से कम अपने आश्रित, अपने रिश्तेदारों के नाम से संपत्ति खरीदते हैं, जिससे उन पर कोई सवालिया निशान ना खड़ा हो सके। लेकिन जब से योगी सरकार आई है, योगी सरकार ने ये एक शब्द जोड़ दिया है कि जितने भी आश्रित होंगे उनकी भी संपत्ति की जांच होगी कि वो आश्रित क्या करते हैं, क्या वो आश्रित उसी सरकारी अधिकारी पर डिपेंड है, अगर डिपेंड है तो उनकी संपत्ति में इजाफा कैसे हुआ, अगर उनके नाम संपत्ति की गई है तो कैसे इजाफा हुआ, कहाँ से लाए, उसको लेकर काफी बेचैनी इस समय अधिकारियों के बीच में है कि आखिरकार पुलिस अधिकारी जो अपने आश्रितों के नाम कर चुके हैं, क्योंकि ये सबके सामने लगभग रहता है कि किसी एक पुलिस अधिकारी के घर में कितने लोग उसके आश्रित हैं, उनके बेटे हैं, उनके रिश्तेदार हैं, कैसे उनकी संपत्ति बढ़ी, तो वो वो पारदर्शिता लाने के लिए और वो जो छवि थी जो खराब थी उसको सुधारने के लिए DGP OP Singh का ये कदम है। फिलहाल आश्रित की अगर जांच होगी तो कई ऐसे अधिकारी हैं, पुलिस अधिकारी हैं जो इसके फंदे में फंस सकते हैं कि क्योंकि उन्होंने पहले से ही आश्रितों के नाम कर दिया था, पाँच साल में अनिवार्यता थी, इसलिए कुछ अधिकारी देते थे, कुछ अधिकारी नहीं देते थे। लेकिन अब हर साल आपको ब्यौरा देना होगा, वो भी आश्रितों के भी संपत्ति का ब्यौरा देना होगा। तो बिल्कुल साफ तौर पे ये शासन अगर इसको स्वीकृति दे देता है हर साल ब्यौरा देने का, तो ये बेचैनी बढ़ सकती है इन अधिकारियों की जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और जिन्होंने अपने आश्रितों के नाम पूरी संपत्ति करा रखी है।
बिल्कुल, और गगन, ये कहीं ना कहीं देखा जाए तो कानून व्यवस्था को लेकर, चाहे सरकार की जीरो टॉलरेंस को लेकर सवाल जो है वो विरोधी दल लगातार खड़े करते आ रहे थे और उसी लिहाज से एक के बाद एक जो कदम है वो लगातार योगी सरकार कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए उठा रही है और उसी लिहाज से ये कदम, ये फरमान भी काफी जो है अहमियत यहाँ पर रखता है और ये इसलिए भी ज्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि कहीं ना कहीं पुलिस की एक छवि जो लोगों के बीच जा रही थी वो कहीं ना कहीं गलत बन रही थी और ऐसे में लोगों का विश्वास भी पुलिस के ऊपर से खो रहा था, तो वही विश्वास दोबारा से कायम रखने के लिए और वही छवि को अच्छा करने के लिए योगी सरकार की तरफ से कदम उठाए जा रहे हैं।
आ, देखिए, जब से योगी सरकार आई है तब से ही उन्होंने जितने भी जो भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी थे उनको अनिवार्यता जो उनकी बर्खास्तगी थी वो करना शुरू किया था, अनिवार्य रिटायरमेंट देना शुरू किया था। तो यानी कि योगी सरकार की तो मंशा शुरुआत से ही है जब से सरकार बनी थी कि भ्रष्टाचार में जीरो टॉलरेंस होगा, जो भी अधिकारी अकूट संपत्ति दबाए बैठा है या जो भी अधिकारी भ्रष्टाचार में लिप्त है उसको बख्शेंगे नहीं, क्योंकि पुलिस जो विभाग था वो इससे अछूता हुआ था, क्योंकि कई बार योगी सरकार ने उन बाबुओं की जांच भी कराई जो भले ही छोटे पद में हो, छोटे विभाग में हो, लेकिन उनकी संपत्ति अरबों तक पहुंच गई है। कई ऐसे लोगों को ईडी ने शिकंजा कसा, विभाग की तरफ से जांच हुई, लेकिन पुलिस विभाग अभी तक इससे अछूता रहा है। लेकिन जब क्योंकि आईपीएस और आईएएस अधिकारी को पहले से अनिवार्यता थी कि हर साल उनको पंद्रह जनवरी तक देना है, लेकिन जो इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी थे, पीपीएस रैंक के अधिकारी थे, जो कांस्टेबल हैं, एसआई हैं, उनको ऐसी कोई अनिवार्यता नहीं थी, पाँच साल में देनी होती थी, लेकिन कुछ अधिकारी देते थे, कुछ अधिकारी नहीं देते थे। नकेल भी कसी गई एक दो बार, लेकिन वो हल्के में रह गई। पाँच साल सरकार के नहीं हुई, सरकार में तो किसी ने नहीं दी, पिछली सरकार ने इतना ज़्यादा जोर नहीं दिया इस संपत्ति ब्यूरो को लेकर, लेकिन जब से योगी सरकार आई तब से संपत्ति का ब्यूरो देने में काफी बल दिखा रही है सरकार। और अब जब DGP OP Singh ने पत्र लिख दिया है कि हर साल मांगी जाए ब्यौरा, तो ये बिल्कुल योगी सरकार की मंशा साफ करता है कि भ्रष्टाचार में जीरो टॉलरेंस है, नीति है, वो पूरी कर रहे हैं। और साथ ही साथ उनके अधिकारी, जो वरिष्ठतम अधिकारी, जो विभाग के मुखिया हैं, वो भी इस जो मुहिम है भ्रष्टाचार में जीरो टॉलरेंस की, उसको आगे बढ़ाते हुए अपने जो मातहत हैं वो भ्रष्टाचार में लिप्त ना हो, जो भ्रष्टाचार में हो वो सबके सामने सार्वजनिक हो, उनका, उनके ऊपर कार्रवाई हो। उसी के चलते Police विभाग के भी मुखिया ने एक पत्र लिखा है। अब देखने वाली बात होगी कि सरकार कितने जल्दी इसको अमली जामा पहनाता है और एक शासनादेश जारी करता है कि अब उन पीपीएस संवर्ग के अधिकारियों के जितने भी पुलिस विभाग के राजपत्रित अधिकारी हैं या इंस्पेक्टर हैं, सिपाही हैं, उनको भी हर साल अनिवार्यता हो जाएगी, जिससे अब जो पुलिस पर सवाल निशान उठते थे कि ये अकूट संपत्ति जमा रखे हैं, वो सबके सामने होगा और जो भ्रष्टाचार में लिप्त होगा, जिसने जो ब्यौरा नहीं देगा उस पर भी कार्रवाई होगी और जो ब्यौरा देगा और जिसने अपनी अपनी तनख्वाह से ज़्यादा अपनी आय से अधिक संपत्ति रखी होगी उस पर कठोरतम से कठोरतम कार्रवाई भी योगी सरकार करेगी।
बिल्कुल गगन, यहाँ पर अमली जामा कब तक पहनाया जाएगा ये तो देखना होगा। हालाँकि शासन के पास जो प्रस्ताव है वो भेज दिया गया है, लेकिन इस अमली जामे के साथ चुनौती भी सरकार के सामने जरूर यहाँ पर रहने वाली है, क्योंकि एक बड़ी संख्या में ये ब्यौरा आएगा, उसको जांचना, उसके लिए कहीं ना कहीं काफी वक्त जो है वो गगन यहाँ पर चाहिएगा। और जिस मूल एजेंडे के साथ इस फरमान को सुनाया गया है उस पर भी कहीं ना कहीं एक बड़ी चुनौती बरकरार रहेगी कि क्या उतना असर हो पाएगा, क्योंकि लगातार कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए कदम तो उठाए जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तस्वीरें ऐसी आ जाती हैं जो उन तमाम दावों पर, उन तमाम कदमों पर सवाल खड़ा कर देती है। गगन,
देखिए आसमा, सबसे बड़ी चुनौती उत्तर प्रदेश में यही है कि सरकार भले ही मंशा अपनी साफ रखे कि उसकी भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस है, लेकिन जो अधिकारी हैं वो बाज नहीं आते। योगी सरकार ने कई बार आईएएस अधिकारियों, आईपीएस अधिकारियों को चेतावनी दी कि अपनी संपत्ति का ब्यौरा त्वरित से त्वरित रूप से प्रस्तुत करें और ऑनलाइन उसको ब्यौरा सबमिट करें, लेकिन आईएएस अधिकारी, ऐसे आईएएस अधिकारी हैं जिन्होंने पिछले दो साल में एक बार भी संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया। कुछ अधिकारियों ने आगे बढ़कर त्वरित रूप से अपनी संपत्ति का ब्यौरा दे दिया, लेकिन आईएएस अधिकारी और आईपीएस अधिकारी अपनी संपत्ति का ब्यौरा ऑनलाइन नहीं रजिस्टर करा रहे हैं।
जी बिल्कुल
इसी, इसी के चलते जो मंशा है योगी सरकार की वो भी अधूरी रह जाती है कि सरकार कितने बार कहे संपत्ति का ब्यौरा देने के लिए। अब अगर जब आईएएस अधिकारी, आईपीएस अधिकारी, यानी कि आईएएस अधिकारी और आईपीएस अधिकारी एक विभाग का मुखिया भी होता है, अगर वो संपत्ति का ब्यौरा नहीं देगा तो जो उसके मातहत हैं, जो छोटे अधिकारी हैं, जो छोटे कर्मचारी हैं, वो कैसे देंगे।
जी बिल्कुल
और दूसरी चुनौती है कि योगी सरकार के आसाम।
चलिए बिल्कुल गगन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।